कि नमस्कार मैं राहुल शर्मा आप देखने स्पेट नाइन्यूस स्वागत आपका अमारे इस खास प्रोग्रम प्रोग्रम की उश्रवात चलिए मद्यपरदेश से करते मद्यपरदेश में भी उप्चुनाव हुए और उप्चुनाव के नतीजे आज जैसे की सामने आ ही च नतीजों की मैं बात करूँ तो कॉंग्रेस पार्टी को बहुत बड़ा फाइदा मद्यपरदेश के अंदर हो रहा है कॉंग्रेस के प्रत्यासी अजय टंडन उनको काफी वोट मिलते वे नजर आ रहे हैं और पीजेपी प्रत्याशी राहुल सिंग लोधी उन्हें नुक्स रहुल सिंग लोधी ने यहां पर काम नहीं किया अक्सर देखने को मिलता है कि राजनीतिक पार्टी की जो नेता होते वो वाइदा तो करके चले जाते हैं चुनाव भी जीत जाते हैं और जहांकने तक नहीं आते कि उनके छेत्र की जो जनता है वो किस हालक में और कितनी समस प्रत्यासी को चुनाव में वोट कर रही है वो प्रत्यासी उस रायक है भी या नहीं कि अक्सर देखने को मिलता है कि जो जनता होती वो थोड़ा रही है भेड़ चाल में जाने के बाद जनता को नुक्सान उठाना पड़ता है क्योंकि जनता समझ के साथ काम नहीं करती है हाला कि अगर बात करू तो यहां पर जिस तरह से इस्टतियां देखने को मिल रही है कि बिल्कुल यह हुआ कि वहां की जनता है राहुल सिंग लोधी के जो छेत रहता है वहां की जनता ने साफ तोर पर यह कह दिया था कि वो राहुल सिंग लोधी को वोट नहीं करेंगे बीजेपी प्रत्याशी है राहुल सिंग लोधी जो हैं उन्हें कम वोट पड़ते वे दिखाए दिया और कॉंग्रेस प्रत्याशी अजय टेंडन को फायदा मिलता हुआ नजर आ रहा है और इसके लावा कॉंग्रेस के कुछ और प्रत्याशी भी हैं जिनें पायदा मिलता इस उपचुनाओं में कॉंग्रेस पार्टी को बड़ी बड़त मिल रही है और बीजेपी को बड़ा जटका लग रहा है चलिए एक रिपोर्ट आपको दिखाते किस तरह से उस उपचुनाओं का हाग रहा और अजय टेंडन को कितना बड़ा फायदा मिल रहा है देखिए मध्य परदेश में हुए उपचुनाओं के नतीजे लगबख सामने आ चुके हैं जिसमें पूरी तस्वीर अप सामने आती हुई दिखाई दे रही है अगर बात की जाए तो जिस तरह से देखने को मिल रहा है कि ना सिर्फ सहरी छेतर में कॉंग्रेस आगे बढ़ती हुई दिखाई दे रही है बलकि कॉंग्रेस प्रत्यासी अजे टंडन को बहुत बड़े वोटों से जीत मिलती हुई दिखाई दे रही है ऐसे में अगर देखा जाए तो इस उपचुनाओं में कॉंग्रेस पार्टी को बड़ा फायदा मिल रहा है और बीजेपी को जटका लग कि असली वज़ा ये है कि बीजेपी प्रत्याशियों ने अपने इलाकों में काम नहीं किया और इसके अलावा अगर बात की जाए तो जिस तरह से देखने को मिला जोती रादित्य सिंद्या और शिवराज सिंग चोहान के बीच में भी अनबन थी और जोती रादित्य सिंद को इस चुनाओं से दूर रखा गया था और जिस तरह से उन्हें दूर रखा गया इसका असर ना सरिफ प्रत्याशियों पर पढ़ा था बलकि जनता पर भी पढ़ा था और अगर बात की जाए तो शिवराज सिंग चोहान और जोती रादित्य सिंद्या के बीच का मनमुटा भी बीजेपी के लिए भारी पढ़ता हुआ नजर आ रहा है अगर बात की जाए कॉंग्रेस की तो कॉंग्रेस प्रत्याशी अजय टेंडन जो है वो अपना भाग आजमा रहे थे जिसमें देखने को मिल रहा है कि उन्हें बहुत बड़ा फैदा मिल रहा है गाउं के चरण भी जटका लगता हुआ दिखाई दे रहा है अगर बात की जाए तो जिस तरह से बीजेपी को इस चुनाओं में जटका लगा है इससे साफ पता चल रहा है कि जनता बीजेपी को नकार रही है और मद्यपरदेश में कॉंग्रेस की इस्तिती एक बार फिर मजबूत होती हु नज़र आ रही है वही अन्हें चुनाओं की भी मैं बात कर लेटा हूँ तो अन्हे चुनाओं में देखने को यह मिला कि जिस तरह से बड़े इस तरह पर पश्चिम बंगाल में खास Τरह पर टी-मसी जीत हुई और बंगालकी जनता ने ये बता दिया कि कि is तरह से वह बहम रैलिया वो करती हुई नजर आई थी जिस तरह से BJP के बड़े बड़े नेताओं ने रैलिया की थी उन सभी रैलियों पर पूरी तरह से ममता बैनरजी ने पानी फियर दिया और इससे ये साफ पता चलता है कि ममता बैनरजी ने ये बता दिया कि पश्चिम मंगाल में उनके अलावा कोई अभी शासन नहीं करेगा और इसके साथ इसाथ बंगाल की जन्ता ने ममता इनर्जी का साथ दे कर ये बता दिया कि बंगाल की जन्ता को अभी भी ममता बैनेर्जी पर भरूसा है आपने के किस तरह से बड़े इस तरह पर यहां पर फायदा होता हुआ नजर आ रहा है और लेकिन अगर मैं इस तत्यों की बात करूँ तो जिस तरह से देखिए मध्य परदेश का उप चुनाओ बहुत ज़्यादा माइने भी रख राता हाला कि कॉंग्रेस और बीजेपी दोनों ने अपनी पूरी पूरी ताकत यहां पर जोंकी थी और कॉंग्रेस ने अपनी पूरी ताकत लगाई थी और सबसे बड़ी बात है कि यह चुनाओ जो है वो बहुत अलग देखने को मिला था और सबसे बड़ी बात अगर मैं या पर बात करूँ तो ये मध्य परदेश का जो चुनाओ था इसका एक अलग नारा भी था एक अलग अलग विदा तो यहां पर देखने को यह मिला कि मध्य परदेश का चुनाओ जिस तरह से कॉंगरेस के लिए बहतर थाबीत होता वा मतलπό मद्य पर्देस बें अब Congress Party मजबूत होती हुई दिखाई दे रहे है मद्य पर्देस के अंदर Congres Party के मजबूत होने से बहुत बड़ा फायदा Congress Party कोगा इसके साथ अगर मैं यहां पर बात करूँ तो मद्य पर्देस के अलावा कुछ जो राज्य हैं वहाँ पर जो भी विदान सभा चुनाएं वहाँ पर भी कॉंग्रिस को थोड़ा बहुत फायदा मिलता हुआ नजर आ रहा है लेकिन अगर पूरी इस्तियों की बात करें तो चुनाव जो है वो पूरी दरा से संपन्द भी हो चुके हैं नतीज जो हैं वह होख अपकी बार चुक आने वालें कहीं को पादा हो रहा है कहीं को फायदा हो रहा हैय लेकिन घटका किसको लगाए जटका लगाए। भी इबे अकलवे टाकत लगा लें ऊस पर पानी पैइर दिया पानी फैर दिया ममता बनपनेंजी ने सावित कर दिया कि बंगाल बंगाल है और बंगाल के लोग नहीं बदलेंगे बंगाल के लोग पहले भी ममताव एनरजी के साथ थे आज भी ममताव एनरजी के साथ खड़े उवे दिखाई दे रहें और इसी का फायदा ममताव एनरजी को मिला है जो इतने बड़े इस तर से मम मुझे जाज दीजिए नमस्कार्ट